<clears throat> Yeah, good evening, good evening everyone, good morning everyone, good morning. Actually थोड़ी प्रॉब्लम ये चल रही है कि पता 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 ही नहीं चल पा रहा कि कब लाइव हो रहे हैं, कब क्या हो रहे हैं, फ़ोटो देख रहे हैं कैसे आ रही है, कुछ पता नहीं चल पा रहा है, कुछ डिफरेंट चीज़ें हो रही हैं मेरे साथ। But still okay, this is a part of life और ये चलता रहता है, है ना। This is a part of life और ये चलता रहता है, है ना। चीज़ें एक साथ अलाइनमेंट नहीं हो पाती हैं। अच्छा, अभी तक आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो इस चैनल को ज़रूर Subscribe कर लीजिएगा। अगर डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आपको Subscribe करना चाहिए और ऑल सेलेक्ट कर लीजिए, यहाँ पे ऑल सेलेक्ट कर लीजिए, ऑल सेलेक्ट कर लीजिए और टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाइए। आज आपको रैपिड रिवीजन नोट्स मिल जाएगा, आज आपको रैपिड रिवीजन नोट्स मिल जाएगा, है ना, चार पाँच बजे के आसपास। तो टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाइएगा। हम लोग अनअकैडमी पे डेली सुबह नौ बजे कमाल के चीज़ें करते हैं, चैप्टर वाइज पी वाई क्यू और N C E R T exemplar totally free है सुबह नौ बजे, और शाम को आठ बजे हम लोग यूनिट मॉक टेस्ट करेंगे। तो आज हम लोग Human Reproduction के ही सवाल पूछेंगे, फिर इसके में अंदर रिप्रोडक्टिव हेल्थ भी रहेगा, ह्यूमन हेल्थ भी रहेगा और माइक्रोब से सवाल पूछे जाएंगे। तो आज का सेशन अटेंड करना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अनअकैडमी आप सबको एक मौका दे रही है कि अगर आप तीन महीने का सेशन ज्वाइन करते हैं, प्लस ज्वाइन करते हैं, तो आपको एक महीने का फ्री मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा है। कोड में Dr S K Singh लगा लीजिएगा ताकि आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो सब एक ही जगह पे बेहतर सिस्टम के साथ पढ़ने का मौका मिलेगा। लास्ट क्लास में हमने फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम स्टार्ट करना था, राइट। लास्ट क्लास में हमने फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम स्टार्ट करना था, यस और नो, करना था ना फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो आइए करते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को स्टार्ट और यहीं से शुरुआत कर देते हैं, यहीं से हम शुरुआत कर लेते हैं, ठीक है, यहीं से शुरुआत कर लेते हैं। तो ये देखिए जरा <clears throat> कि ये हमारा पेयर्ड ओवरी है, this is the ovary. Ovary क्या होता है? ओवरी एक हमारा primary sex organ, this is primary sex organ, ये प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है। और आपको मैंने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में भी समझाया था कि प्राइमरी रिप्रोडक्टिव सिस्टम का मतलब होता है जी कि जिसके अंदर गैमेटोजेनेसिस हो। फीमेल के अंदर गैमेटोजेनेसिस को क्या बोलते हैं? Oogenesis, they are called oogenesis. तो यहाँ पे ऊजेनेसिस होता है, यानी अंडा बनता है, एग बनता है, इसलिए इसे प्राइमरी सेक्स ऑर्गन बोलते हैं। आज इसे खत्म करेंगे। अब ओवरी को देखेंगे तो ओवरी हमारे यूट्रस से ज्वाइंट रहता है, देख पा रहे हैं आप, ये यूट्रस से ज्वाइंट होता है। हालांकि यहाँ पे इस डायग्राम में लिखा नहीं कि ये आखिर क्या है, और ये कैसे ज्वाइन रहेगा, तो this is called ovarian ligament, इसे हम बोलते हैं ovarian ligament, this is called ovarian ligament. Ovarian ligament से यहाँ पे ज्वाइन होता है। इसके अलावा फिम्बरे, मतलब यहाँ पे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है, देख पा रहे हैं, तो फेलोपियन ट्यूब से भी ये ज्वाइन रहता है with the help of fimbriae, with the help of fimbriae. तो अगर मैं ज्वाइनिंग की बात करूं, ओवरी के ज्वाइनिंग की बात करूं, तो यूट्रस से किससे ज्वाइन होता है? यस प्लीज, यूट्रस से किससे ज्वाइन होता है? That is called ovarian ligament या यूटेराइन लिगामेंट भी हो सकता है, यहाँ पे यूटेराइन लिगामेंट भी हो सकता है। और, uh, और हमारे फेलोपियन ट्यूब से कैसे ज्वाइन होगा? फेलोपियन ट्यूब से कैसे ज्वाइन होगा? फिम्ब्रे से ज्वाइन होगा। फिम्ब्रे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है जो ओवरी को होल्ड करके रखेगा। इसके अलावा ओवरी से जो अंडा बनेगा उसे खींचने में भी मदद करता है। So this finger like projection is important for hold the ovary in a fix position and also the suck the ovum from the ovary. ये अंडे, अंडा यहाँ पे बनेगा ना अंडा, तो इसको खींच के यहाँ फेलोपियन ट्यूब तक लेके जाएगा, इसको खींच के यहाँ पे फेलोपियन ट्यूब तक लेके जाएगा। यहाँ तक आपको क्लियर है पूरा। अब हम बात करते हैं, समझते रहिए, सारा चीज़ लिखा हुआ है, ठीक है, अभी समझना है, फिर आपको धीरे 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 जैसे जैसे करना है मैं बता देता हूँ। तो अब क्या होगा कि फेलोपियन ट्यूब के पार्ट देखते हैं। तो सबसे पहले हमारा इनफंडिबुलम है, एम्पुला है और इस्थमस है, तीन पार्ट होते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन आपके NEET के अंदर आता है कि इनमें से कौन सा ऐसा पार्ट है, इनमें से कौन सा ऐसा पार्ट है जो ओवरी के नजदीक है। तो near to ovary, near to ovary कौन है बेटा बताओ? नियर टू ओवरी एक ही है एंड दैट्स कॉल्ड इनफंडिबुलम। तो infundibulum is a part of the ovary which is present near the near the ovary and this is important, ये क्वेश्चन आया हुआ है। अब हम फेलोपियन ट्यूब को देखें, फेलोपियन ट्यूब को देखें तो फेलोपियन ट्यूब कुछ इस प्रकार होता है, इस प्रकार होता है, ऐसे रहता है। तो ये बीच में थोड़ा सा सॉलन स्ट्रक्चर होता है, this swollen structure is called ampulla, ampulla, ठीक है। और might be this is infundibulum, ये इनफंडिबुलम हो सकता है और ये इस्थमस हो सकता है, इस्थमस हो सकता है, ठीक है। तो यहां तक एग आता है, यहां तक एग रह आता है, इस्थमस और एम्पुला के जंक्शन तक पहुंच जाता है और वहीं पे फर्टिलाइजेशन होता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है, तो फर्टिलाइजेशन का एग्जैक्ट जो जगह है वो है हमारा फेलोपियन ट्यूब है और इस्थमस और एम्पुला के जंक्शन पे है। अगर नए वाले एनसीईआरटी में देखेंगे तो वहां पे क्या आएगा, एम्पुलरी जंक्शन आएगा, राइट। सबको समझ में आ रहा है, ठीक है। देखिए पढ़ाने का मेन मोटिव है कि सबको समझ में आना चाहिए। This is not a recorded session. आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप लिख सकते हैं, तो ताकि हम और इसको Biology capsulecourse को बेहतर बना सकें। तो this is a this is what that is called egg और ओवम, ठीक है। अब यहां तक आ गया।
अब हमने इस वाले पार्ट को और इस वाले पार्ट को पढ़ लिया। अब हम यूट्रस के बारे में थोड़ा और आपको बताएंगे यूट्रस क्या है। तो अगर हम यूट्रस के बारे में देखें तो यूट्रस जो होता है इसे हम क्या बोलते हैं, इन्वर्टेड, इन्वर्टेड पियर शेप बोलते हैं। इसे क्वेश्चन भी मैंने करवाया था आठ बजे वाले सेशन में अनअकैडमी में। इन्वर्टेड पियर शेप स्ट्रक्चर इसे बोलते हैं। दूसरा इसके क्या फीचर हो सकते हैं कि इसके तीन पार्ट होते हैं, तीन पार्ट। कौन कौन से पार्ट बेटा? ऊपर वाला part that is called fundus, तो ये फंडस होगा, ठीक है, फंडस होगा। फिर बीच में नीचे वाला पार्ट जो होता है बॉडी होगा, दैट इज अ बॉडी, नीचे बॉडी होगा। और सबसे नीचे सर्विक्स होगा जहां पे वजाइना का ओपनिंग रहता है, जहां पे वजाइना का ओपनिंग रहता है, ठीक है। तीन पार्ट होता है, तीन लेयर होते हैं, तीन लेयर होते हैं। सबसे बाहर वाले लेयर को क्या बोलते हैं बताइए? पेरीमेट्रियम बोलते हैं, पेरीमेट्रियम बोलते हैं। फिर उसके बाद क्या होगा, उसके नीचे सबसे बड़ा मोटा layer that is called myometrium और मीजोमेट्रियम, मायोमेट्रियम होता है। और सबसे अंदर होता है एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम होता है। तो तीन पार्ट, तीन पार्ट हो गए हमारे, ठीक है, तीन पार्ट हो गए और तीन लेयर हो गए। यूट्रस के तीन पार्ट, तीन लेयर। अब पार्ट के बारे में बात करें तो यूट्रस में देखेंगे तो ये ऊपर होगा और ये ऐसे ऐसे नीचे आएगा, ऐसे रहेगा, ठीक है। तो ये जो ऊपर वाला पार्ट है दैट इज कॉल्ड फंडस, जो बीच वाला पार्ट है बॉडी, और सबसे लास्ट वाला पार्ट है दैट इज कॉल्ड सर्विक्स, सबसे लास्ट वाला पार्ट है दैट इज कॉल्ड सर्विक्स, ठीक है। लेयर के बात करें तो सबसे बाहर वाला लेयर, सबसे बाहर वाला लेयर पेरीमेट्रियम हो सकता है, ये ग्रीन वाला लेयर मायोमेट्रियम हो सकता है, और इसके अंदर एक और लेयर बना देते हैं that is called endo endometrium. ये तीन लेयर यहाँ हो सकते हैं। अब फंडस क्या करता है, फंडस क्या करता है, ऊपर वाला पार्ट है, एक बार फर्टिलाइज्ड एग आएगा तो इस फंडस के माध्यम से अंदर बॉडी तक आएगा, राइट। तो ये फंडस जो होता है एक आ, मतलब कि एक स्पेस देता है, एक स्पेस देता है जिससे चीजें अंदर मतलब यूट्रस तक आ जाए। बॉडी, बॉडी एक मेन पार्ट होता है जहां पे पूरा चाइल्ड ग्रो करता है पूरे नाइन मंथ तक, और यहीं पे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होता रहता है। सर्विक्स एक लोअर मोस्ट पार्ट है जो वजाइना का ओपनिंग है, वजाइना यहीं पे ओपन होता है। Cervix is the lower most part where the vagina is open, where the vagina is open, ठीक है। पेरीमेट्रियम सबसे बाहर वाला लेयर होता है। हर लेडी का यूट्रस का शेप और साइज अलग होता है। जो पैरस फीमेल होती हैं, दो, दो या तीन बच्चों की माँ होती है, उनका यूट्रस पहले एक्सपेंड हुआ होगा, जिसकी वजह से उनका यूट्रस बड़ा होता है as compare to the non parous female जो कभी प्रेग्नेंट नहीं हुई है। मायोमेट्रियम काफ़ी थिक लेयर होता है। मायोमेट्रियम के ऊपर वाले हिस्सों में ऑक्सीटोसिन के रिसेप्टर्स होते हैं, तो जब नाइन मंथ होने लगता है, पिट्यूटरी ग्लैंड से ऑक्सीटोसिन आता है, तो ऊपर वाला हिस्सा ऑक्सीटोसिन को खींच लेता है और दबाना शुरू कर देता है। तो कॉन्ट्रैक्शन ऊपर से नीचे आता है, नीचे से ऊपर कभी नहीं जाएगा, नीचे से ऊपर जाएगा तो बेबी कैसे डिलीवर होगा। तो कभी भी कॉन्ट्रैक्शन ऊपर आता है, फिर ऊपर से धीरे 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 प्रोग्रेस करके नीचे की तरफ जाता है, और एक कॉन्ट्रैक्शन बार बार मतलब कि फ्रिक्वेंसी में आता है, मतलब ऐसा नहीं कि लगातार आते रहे तो पेशेंट मर मर सकता है इस इतने दर्द से। तो कॉन्ट्रैक्शन आएगा फिर रुक जाएगा, फिर आएगा रुकेगा। तो it depend on because the all the sexual hormone, whether the FSH, LH, oxytocin, the release through the pituitary is a pulsatile manner. So what is the meaning of pulsatile manner? कि धीरे धीरे एक आया फिर रुक गया, फिर आया रुका, फिर आया रुका, ऐसे, ठीक है। तो मायोमेट्रियम एक तो चाइल्ड बर्थ में मदद कर रहा है क्योंकि उसके ऊपर रिसेप्टर्स होते हैं और वो ऑक्सीटोसिन को खींचेगा और चाइल्ड बर्थ के लिए भेजेगा। दूसरा कि इस मायोमेट्रियम काफ़ी थिक होता है, मोटा लेयर होता है, तो ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, जो बच्चा ग्रो हो रहा है उसको न्यूट्रिशन ये प्रोवाइड करने में मदद करेगा। मायोमेट्रियम न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, न्यूट्रिशन भेजेगा तभी तो बच्चा अच्छे से ग्रो करेगा। और एंडोमेट्रियम जो होता है ये नीचे वाला लेयर होता है जो हर महीने थोड़ा प्रोलिफरेट होगा, उसके सेल्स प्रोलिफरेट होंगे, टूटेंगे और ब्लीडिंग हो जाएगा। अगर लेडी प्रेग्नेंट हो जाती है तो ये ये जो एंडोमेट्रियम है they are form the membrane, ये मेम्ब्रेन में तब्दील हो जाएगा, मेम्ब्रेन में बदल जाएगा और प्रेगनेंसी को सपोर्ट करेगा। तो this is all about the uterus and I hope कि हर वर्ड क्लियर होगा आपको, हर चीज़ आता होगा अच्छे तरीके से। यूट्रस के बारे में आप समझ गए। अगर यूट्रस के बारे में समझ गए तो अब इसमें कुछ बचा ही नहीं है, है ना। तो आइए डिटेल में चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं। अच्छा, बॉडी के अंदर देखेंगे तो कुछ इस प्रकार स्ट्रक्चर लगे रहेगा। यहाँ देखिए तो ये यूट्र ओवरी है, ये फेलोपियन ट्यूब है, लोअर एब्डोमेन के नीचे, फिर ये हमारा यूट्रस है, ये सर्विक्स है पूरा, फिर वजाइना के थ्रू बॉडी से बाहर निकल जाता है। तो this is the structure how it is look like. तो uh, या तो दिस इज अ ओवरी के बारे में आइए और थोड़ा सा डिटेल में कर लेते हैं। तो ओवरी फर्स्ट ऑफ ऑल ये हमारा प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है, this is called primary sex organ, है ना। प्राइमरी सेक्स ऑर्गन इसे बोलते हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऊजेनेसिस होता है। अच्छा, ऊजेनेसिस में अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि ऊजेनेसिस का जो प्रोसेस होता है वो एम्ब्रियोनिक कंडीशन से ही शुरू हो जाता है। तो the process of oogenesis, process start start during during uh, that is embryonic conditions, embryo embryonic conditions, embryonic और fetal life, you can say fetal life से ही शुरू हो जाता है। But release of release of release of egg वो हमारे प्यूबर्टी के समय होता है, प्यूबर्टी के समय होता है, प्यूबर्टी के समय होता है।
ओवरी का अगर शेप के बारे में बात करें तो दो से दो से तीन सेंटीमीटर लेंथ होता है, दो से तीन सेंटीमीटर लेंथ होता है, दो से तीन सेंटीमीटर लेंथ होता है। तो इसके स्ट्रक्चर के इस स्ट्रक्चर को अगर देखें कि ओवरी कैसे देखने देखने में आ, दे, देखने को मिलेगा, तो इस ओवरी के ऊपर जो ये रेड कलर का मैं स्ट्रक्चर बना रहा हूँ, this is called Graafian follicles, है ना, germinal epithelium, sorry not a Graafian, this is called germinal epithelium. तो this one is germinal epithelium actually, ये जर्मिनल एपिथेलियम है। और जर्मिनल एपिथेलियम uh, जो है, germinal epithelium, germinal epithelium, epithelium, this is this this one is germinal epithelium. और इस जर्मिनल एपिथेलियम और ये ओवरी के अंदर अगर आप देखें, ओवरी के अंदर अगर आप देखें तो ओवरी के अंदर, ओवरी के अंदर आपको बहुत सारे छोटे छोटे एगनेस्ट मिल जाएंगे, एगनेस्ट मिल जाएंगे, राइट, एगनेस्ट मिल जाएंगे, बहुत छोटे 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 आपको एगनेस्ट मिलेंगे। तो जैसे ही प्यूबर्टी के समय कोई गर्ल प्यूबर्टी स्टेज में आती है, 11 टू 13 इयर्स में आती है, प्यूबर्टी के स्टेज 11 टू 13 इयर्स होता है, तो पिट्यूटरी ग्लैंड, जो पिट्यूटरी ग्लैंड होता है वो क्या सिक्रीट करेगा, एफएसएच सिक्रीट करना शुरू करेगा, एफएसएच सिक्रीट करना शुरू करेगा। और this FSH act over this egg nest, छोटे छोटे एग के ऊपर एक्ट करेगा। इससे हमारा प्राइमरी फॉलिकल्स बनेगा। ध्यान दीजिएगा, ये बहुत बेसिक है, अगर ये समझ में आ जाता है आपको तो आपको मेंस्ट्रुअल साइकिल समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो this this one is a primary follicles, फिर सेकेंडरी फॉलिकल्स बनेगा, थोड़ा बड़ा हो जाएगा, फिर टर्सरी फॉलिकल और बड़ा हो जाएगा, फिर ग्राफिन फॉलिकल्स बनेगा, ग्राफिन फॉलिकल्स बनेगा। तो this is the primary follicles, secondary follicles, tertiary follicles and Graafian follicles. ये सारे फॉलिकल्स किसके प्रेजेंस में बन रहे हैं बेटा, एफएसएच के प्रेजेंस में बन रहे हैं, है ना, एफएसएच के प्रेजेंस में बन रहे हैं। और ये बीच में कुछ फ्लूइड जैसा स्ट्रक्चर होता है, and this fluid like structure is called antrum, इसे हम एंट्रम कहते हैं, they are called antrum, they are called antrum, right. This is a fluid filled cavity, this is called antrum, and uh, this is the Graafian follicles, uh, which where the theca externa, theca externa होता है, थीका इंटरना होता है, they are called theca interna. और एलएच, अब जैसे ग्रोइंग फॉलिकल्स, ये फॉलिकल्स ग्रो कर रहे हैं, ओवरी के अंदर नए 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 फॉलिकल्स बन रहे हैं। सो ग्रोइंग जो फॉलिकल्स होते हैं, ग्रोइंग फॉलिकल, ये समझिए बहुत बड़ा कंसेप्ट है। ग्रोइंग फॉलिकल्स क्या करेंगे बेटा, growing follicles increase oestrogen, body के अंदर क्या करेगा, एस्ट्रोजन की मात्रा को बढ़ा देता है। जैसे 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 ग्रोइंग फॉलिकल्स होगा, एस्ट्रोजन आपका मतलब बॉडी के अंदर एस्ट्रोजन बढ़ जाएगा। अगर ये एस्ट्रोजन बढ़ जाएगा तो ये जाके हमारे आ, पिट्यूटरी ग्लैंड को स्टिमुलेट करेगा। They stimulate the pituitary gland और पिट्यूटरी ग्लैंड से क्या कराएगा, एलएच प्रोड्यूस कराएगा and then secrete LH, secrete LH. और यही एलएच इस ग्राफियन फॉलिकल्स के ऊपर आके एक्ट करेगा और आ, हमारा ये जो आ, जो ग्राफियन फॉलिकल्स है वो रप्चर होगा, रप्चर होगा तो ओवुलेशन हो जाएगा। तो यहाँ पे ओवुलेशन होगा, एग बाहर आ जाएगा। Remaining the the layer of Graafian the Graafian follicles, Graafian follicles को देखेंगे जब आप तो आपको सबसे बाहर वाला जो स्ट्रक्चर मिलता है that is called theca externa, theca externa, ठीक है, और अंदर वाला मिलता है हमारा थीका इंटरना, ठीक है, थीका एक्सटर्ना थीका इंटरना, ये दोनों कंबाइन होके, ये दोनों कंबाइन होके सारा लेयर जो कंबाइन होके बनाता है कॉर्पस ल्यूटियम। तो ओवरी के अंदर इसके बाद कॉर्पस ल्यूटियम बनेगा एलएच के प्रेजेंस में, ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन के प्रेजेंस में। This corpus luteum is secrete progesterone, ये बहुत सारा प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रीट करेगा। इस प्रोजेस्ट्रॉन के सिक्रीशन से एंडोमेट्रियम का जो इनर वॉल है, जो एंडोमेट्रियम है, वो बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो करना शुरू करेगा, काफ़ी थिक हो जाएगा, चिपचिपा सा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि progesterone is a pregnancy hormone. मतलब कि कॉर्पस ल्यूटियम को लग रहा है कि कहीं ना कहीं फर्टिलाइज होके एग फर्टिलाइज एग फर्टाइज फर्टिलाइज्ड होगा और फर्टिलाइज होके जाइगोट बनेगा और जाइगोट हमारे एंडोमेट्रियम में आके एम्बेडेड होगा। And that's process is called, yes please, क्या कहते हैं, the embedded of the zygote into the, या you can say the blastomere into the the inner layer of the uterus, that's called implantation. तो इम्प्लांटेशन कौन करवा रहा है? प्रोजेस्ट्रॉन करवा रहा है, कॉर्पस ल्यूटियम करा रहा है, क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन एंडोमेट्रियम को अच्छे तरीके से ग्रो करने में मदद करेगा, राइट। तो ग्रो होगा, बट तो फर्टिलाइज्ड एग तो हुआ नहीं है ना, शादी नहीं हुई, शादी नहीं हुई तो फर्टिलाइज कैसे होगा, मतलब उससे मतलब नहीं है, शादी उदी से नहीं हो रहा है, है ना, तो शादी उदी से मतलब नहीं है यहाँ पे, तो फर्टिलाइज नहीं हुआ है, किसी भी वजह से फर्टिलाइज नहीं हुआ है। तो फर्टिलाइज नहीं हुआ है तो क्या हुआ कि यहाँ पे एग आएगा ही नहीं, तो ये प्रोलिफरेट होता रहेगा। इसके साथ साथ थोड़े बहुत एस्ट्रोजन भी थोड़े प्रोलिफरेट करने में मदद करेंगे, बट इसको लग जाएगा कि यार अब तो कोई आ ही नहीं रहा अंडा, है ना, अब तो अंडा आ ही नहीं रहा, कोई फर्टिलाइज्ड मतलब कि जाइगोट आ नहीं रहा है, तो इसका लेवल अब कुछ समय बाद धीरे धीरे कम होने लगेगा। क्यों? कि once they convert into the corpus albicans, albicans तो प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल कम हो जाएगा। जैसे ही लेवल कम हुआ प्रोजेस्ट्रॉन का, ये सारे लेयर पट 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 टूटेंगे और ब्लीडिंग होना शुरू हो जाएगा, ब्लीडिंग होना शुरू होगा। तो दैट्स अ ब्लीडिंग। तो एस्ट्रो बेसिकली जो progesterone is important, progesterone is important to intact the integrity of the endometrium. अगर प्रोजेस्ट्रॉन नहीं है तो क्या होगा, ब्लीडिंग होना शुरू हो जाएगा। तो next cycle that's a bleeding, bleeding शुरू हो जाएगा क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन यहाँ पे नहीं है, ठीक है।
प्रोजेस्ट्रॉन यहाँ पे नहीं है, समझ पा रहे हैं आप, प्रोजेस्ट्रॉन यहाँ पे नहीं है तो ब्लीडिंग होना शुरू हो जाएगा। <clears throat> तो इसलिए अगर किसी को ब्लीडिंग नहीं आती है, मेंस्ट्रुअल में प्रॉब्लम होता है, तो हम सेमी सिंथेटिक प्रोजेस्ट्रॉन उसे देते हैं, दैट्स कॉल्ड मिथाइल प्रोजेस्ट्रॉन, है ना। अगर आपको थोड़े से साइकिल में प्रॉब्लम है या ब्लीडिंग नहीं हो रही है, ऑल्दो यू आर अनमैरिड नहीं, आपने कोई भी सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं किया है, फिर भी ऐसी प्रॉब्लम है, so we we prefer the methyl progesterone, जिससे शुरुआती दौर में प्रोजेस्ट्रॉन बढ़ेगा आपके शरीर में, फिर अचानक से कम होगा, कम होगा तो ब्लीडिंग हो जाएगा, आप खुश हो जाओगे, कहोगे क्या कमाल का डॉक्टर है भैया। तो this is how the mechanism are working, right. आइए फटाफट से देख लेते हैं। Primary sex organ is a sex और the ovary is a primary sex organ, और uh, <clears throat> और उसके बाद that's which produce a gamete, the sex hormone which is steroid and ovarian hormone. दो से चार सेंटीमीटर इसका लेंथ होता है। They are connected to the pelvic wall of uterus. Notes मत बनाइए क्योंकि इसके नोट्स मेरे पास हैं, ठीक है, तो आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। आज हम इसे चैप्टर को ख़त्म कर देंगे कैसे भी, कितना भी समय लगेगा, और फिर हम नोट्स आपको टेलीग्राम के ऊपर दे देंगे। So ovary is connected to the germinal epithelium which is encloses to the ovarian stomata, stomata नहीं स्ट्रोमा। स्ट्रोमा दो हिस्सों में डिवाइड होता है। ये देखिए ब्यूटीफुल डायग्राम जो कि मैंने खुद से बनाए हैं, जो मैंने आपको समझा भी दिया है, है ना, ये सारा चीज़ समझ में आ रहा है। तो during puberty 11 to 13 year the hypothalamus will be activated and this is secrete GnRH, gonadotropin releasing hormone. They stimulate the pituitary gland to secrete the FSH and LH. The growing follicles, look, this is a beautiful diagram inside the ovary. ये आप देख रहे हैं blood, this is the blood vessel actually, this is the blood vessels which is provided the nutrition inside the ovary. हम ओवरी के अंदर हैं, देख रहे हो बेटा, हम ओवरी के अंदर हैं। तो आप ओवरी के अंदर देख रहे हो तो this one is a primary follicle somewhere, this is a secondary, secondary follicles, this is a tertiary follicles, you know, this is the primary follicles, developing follicles, and this is the mature Graafian follicles. आपको ये फ्लूइड दिखाई दे रहा है यहाँ पे, look, this is the fluid and this fluid is called antrum, इसी को हम एंट्रम कहते हैं। रप्चर हुआ और एग बाहर आ गया, तो this this one is a egg which is liberated ovum, and uh, this this one is a corpus luteum which secrete the progesterone hormone, and this corpus luteum converted into albicans. Uh, अगर कुछ काम नहीं हो तो एल्बिकन्स इसके अंदर ही डिसइंटीग्रेट हो जाएगा। तो ओवरी के अंदर क्या क्या चीजें बन रही हैं, they are form egg nest in the presence of FSH, फिर secondary follicles, tertiary follicle, Graafian follicles बन रहा है। फ्लो चार्ट में इसे समझने का अगर प्रयास करें तो कोई इस हिसाब से करेंगे, समझने का प्रयास करें तो कुछ हिसाब से करेंगे। तो growing follicles inside the ovary, the they produce a lot of estrogen. ये एस्ट्रोजन जाके हमारे पिट्यूटरी ग्लैंड को स्टिमुलेट करेगा, they stimulate the pituitary gland जैसे कि अभी आपको बताया था, and they secrete the LH which is luteinizing hormone. This LH act on the Graafian follicles and rupture and release the release the secondary oocyte, that is called ovulation will be happen. So how the ovulation is take place, how the hormonal act, uh, ये पूरे चीजों के दौरान होता है। <clears throat> वॉइस नहीं आ रही है?
स्टिमुलेट करेगा, जैसे कि अभी आपको बताया था, and they secrete the LH which is luteinizing hormone.
आ तो रहा है भैया वॉइस, वॉइस तो आ रही है बेटा।
This LH act on the Graafian follicles and rupture and release the release the secondary oocyte, that is called ovulation will be happen.
हिमांशु बेटा <clears throat> तुम्हारे, तुम्हारे उसमें उस
So how the ovulation is take place, how the hormonal act, uh, ये पूरे।
तुम्हारे सिस्टम में मैं डर जाता हूँ क्योंकि आ, कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, देख रहे हो फोटो कभी कुछ हो जा रहा है कभी कुछ हो जा रहा है, तो मैं थोड़ा डर जाता हूँ, है ना। ऐसे नहीं मैं तो डर ही गई, वही वाला चीज़ होता है, मैं डर जाता हूँ भाई साहब क्या कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गया, क्योंकि कभी भी अच्छा सीरीज स्टार्ट होता है ना तो कुछ ना कुछ होता रहता है। बट इस बार हम रुकने वाले नहीं हैं, कुछ भी हो हम 10 अप्रैल तक कोर्स को ख़त्म कर देंगे। बस आप कंटिन्यू रहिए, ध्यान दीजिए और मज़ा आ जाएगा, ट्रस्ट में आपका कंसेप्ट बिल्ड होगा। अगर कंसेप्ट बिल्ड हो जाएगा तो आप कोई भी क्वेश्चन को आराम से कर देंगे। आप किसी को पता ही नहीं हो रहा है कि आ, आ, जो है एंडोमेट्रियल क्यों प्रोलिफरेट हो रहा है, पता ही नहीं चल रहा है कि ये टूट क्यों रहा है, आखिर टूटने में ये कौन मदद कर रहा है। तो आपको जब तक फिजियोलॉजी नहीं आएगी तो कैसे आपको काम करेगा, तो पता ही नहीं चलेगा। तो corpus luteum as you know they secrete the progesterone hormone, and this is this progesterone hormone is nothing but this is important for maintaining the to maintain the thickening of endometrial, and this thick, thick endometrial is support easy implantation. Even किसी कोई प्रेग्नेंट हो जाता है ना तो हम उस समय उसको सिर्फ और सिर्फ प्रोजेस्ट्रॉन के टैबलेट देते हैं ताकि उसका एंडोमेट्रियल और अच्छे से ग्रोथ हो, इम्प्लांटेशन और बेहतर हो, प्लेसेंटा का ग्रोथ और अच्छा हो, ताकि उसकी प्रेगनेंसी सस्टेन रहे, अच्छी रहे, है ना। तो यही कारण होता है। तो ये fertilization is not take place, अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, है ना, तो क्या होगा, corpus luteum changes into albicans, ovary के अंदर ही बन जाएगा and decrease the progesterone level. जैसे लेवल डिक्रीज होगा प्रोजेस्ट्रॉन का, थिन हो जाएगा, एंडोमेट्रियल का साइज बहुत थिन हो जाएगा, पतला हो जाएगा, टूटेगा टूटेगा तो मेंस्ट्रुअल फ्लो हो जाएगा। तो आपको समझ में आ रहा है कि आखिर मेंस्ट्रुअल फ्लो हो क्यों रहा है, क्या कारण है इसका, है ना। जब तक आप समझोगे नहीं कैसे कैसे आ, पता चलेगा, राइट। क्वेश्चन तो हम 8 बजे करेंगे। नाउ हमने फेलोपियन ट्यूब के बारे में भी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ लिया है। This is a finger like projection, hold the ovary in a fix position. Fallopian tube 10 से 12 सेंटीमीटर होता है, इसको याद रखिएगा, ये 10 से 12 सेंटीमीटर लेंथ होता है इसका।
They are close to the ovary, that is called infundibulum. They are close to the ovary, that is called infundibulum. And infundibulum lead to the ampulla, which is solid part, and join the uterus with the isthmus, which is closer to the ovary, closer to the ovary. Now we are talking about the parts of, we are talking about the parts of, parts of, uh, <clears throat> parts of fallopian tube. बहुत सारे पार्ट्स फैलोपियन ट्यूब के होते हैं, तो तीन ही पार्ट होते हैं। The first is infundibulum and the second one is ampulla and the third one is isthmus. Third one is the isthmus, right? Fertilization कहाँ कहाँ होता है बेटा? Fertilization is take place at the junction of isthmus और एम्पुलरी रीजन। नए वाले एनसीईआरटी में एम्पुलरी रीजन लिखा हुआ है। यूट्रस के बारे में मैंने अभी समझाया था। यूट्रस के तीन पार्ट, तीन layer. Uterus inverted pear shape होता है, चाइल्ड यहीं पर नौ महीने तक रहता है। तो it is a inverted pear shape structure first of all, ठीक है। तीन पार्ट होते हैं, फंडस, बॉडी और सर्विक्स, ये मैंने अभी बता दिया है। पेरीमेट्रियम के बारे में बात करें तो perimetrium is important, perimetrium is important and the perimetrium में सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसका साइज वेरी करता है, which is the outer layer of uterus and the size will be vary. Myometrium एक थिक लेयर होता है, this is a thick layer, thick layer होता है, थिक ऑफ स्मूथ लेयर। एक बार क्वेश्चन आता है कि किस लेयर से मिलकर बना होता है, और इन न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है of the growing foetus, they they providing the nutritions, और चाइल्ड बर्थ में भी हेल्प करता है। तो ये देखिए कमाल का फ्लो चार्ट है, कमाल का फ्लो चार्ट है ये। तो during the during the child birth, child birth के दौरान, चाइल्ड बर्थ के दौरान क्या हो रहा है? चाइल्ड बर्थ के दौरान during the child birth they have oxytocin receptor. ऊपर के साइड में ऑक्सीटोसिन रिसेप्टर होता है, जो कि मैंने अभी बताया था आपको मायोमेट्रियम में। वो फटाफट ऑक्सीटोसिन लेगा और ऑक्सीटोसिन लेके कॉन्ट्रैक्ट कराना शुरू करेगा। So they help in the regular contraction and relaxation of relaxation of uterus and finally the easy childbirth will be take place. Endometrial बताया है मैंने कि सबसे नीचे वाला लाइन होता है, उसको ग्रोथ करने में एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन सबसे ज्यादा किसका? एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन, है ना। सबके ज्यादा, सबसे ज्यादा भूमिका किसकी होती है बेटा? भूमिका तो सर मेरी है। आप सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन किसका होता है? तो सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन जो होता है प्रोजेस्ट्रॉन का होता है, ये पूछ रहे थे। अरे भैया हमेशा तुम्हारा टेस्टोस्टेरोन जो है, तो inner most layer of the uterus and their rich blood supply, their rich blood supply, glandular structure होता है, this is glandular structure, right, glandular structure होता है, ग्लैंडुलर स्ट्रक्चर होता है, ठीक है जी। और अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, if the fertilization is not take place, they are shedded out and flow of menstrual blood. ना वजाइना के बारे में बात करें तो करीब 10 सेंटीमीटर इसका लेंथ होता है। वजाइना का पीएच जो होता है एसिडिक होता है। क्यों होता है? क्योंकि इसके अंदर बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं। तो वजाइना के अंदर जो होता है सबसे बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है। कौन सा बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है वजाइना के अंदर बेटा? वजाइना के अंदर कौन सा बैक्टीरिया होता है? लैक्टो लैक्टोबैसिलस लैक्टोबैसिलस होता है। तो ये लैक्टोबैसिलस क्या करता है? ये लैक्टोबैसिलस जो होता है वजाइना के वजाइना के अंदर अदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन को होने नहीं देता है, फंगस को मार देता है, बैक्टीरिया को मार देता है। फिर आप कहेंगे नहीं तो हो तो क्यों जाता है फिर? अरे आप मतलब ये हार जाता है तो हो जाएगा, इन्फेक्शन हो जाएगा। बट ये क्या करता है कि अदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन और अदर फंगल इन्फेक्शन को रेजिस्ट करने में मदद करता है। तो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है लैक्टोबैसिलस। बट क्या होता है कि जैसे आप टीवी के एड से इन्फ्लुएंस होते हो, है ना, बीमंड इलायची, वो इलायची नहीं खा रहा, वो चीनी खा रहा, दूध पी रहा है, बट वहां पे ग्रीन स्क्रीन को लगा के वो उसमें बीमल इलायची लिख दिया है। तो तुम कहते हो जब अक्षय कुमार है ना, अजय देवगन, इतने बड़े एक्टर भाई साहब बीमल इलायची खा रहे तो हम भी खाएंगे। अब तुमको बना रहे हैं, तुम बन रहे हो, है ना। तो ऐसे ही हमारा एक ऐड आता है, that is V wash, vagina wash करिए, ठीक है। तो वी वॉश है ना, बढ़िया से एक डॉक्टर बैठ जाती हैं, ऐड आता है, चलता है, है ना, वो डॉक्टर है, उनसे सवाल पूछा जाके अच्छा ये बताओ, पहले छोड़ो, है ना, पीएच पीएच छोड़ दो, खेल खत्म करो, वजाइना जो है, वजाइना किसमें प्रेजेंट होता है, मेल या फीमेल, उसमें भी कंफ्यूजन आ जाएगी, अरे यार वजाइना किसमें प्रेजेंट होता है। उनको जो है बताया जाता है कि ऐसा ऐसा बोलो, है ना, वी वॉश बोलो, ताकि हमारे जो है जो यूथ हैं, जो लोग हैं, उस वजाइना वी वॉश को खरीदें और लगाएं। अब देखिए वी वॉश क्या करता है, बेसिकली वी वॉश क्या करेगा कि जितनी भी हमारे लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया हैं उन सबको मार डालेगा। मार डाला अल्लाह, सबको मार डाला, लैक्टोबैसिलस को उड़ा देगा क्योंकि वी वॉश है, ठीक है। तो जब सब लैक्टोबैसिलस मर गए मर गए तो क्या होगा कि अब जब मर जाएंगे ना, तो जो लोग रेगुलर एक या दो साल वी वॉश यूज कर रहे होंगे, है ना, जो रेगुलर एक या दो साल वी वॉश यूज कर रहे होंगे, तो उनको पता होगा कि उनका जो वजाइना होगा वो ड्राई हो जाएगा। उसका वजाइना क्या हो जाएगा बेटा, ड्राई हो जाएगा। और dry vagina is important, dry vagina is important for what? Dry vagina जो होगा ये आपके इन्फेक्शन का बुलावा है। चलो बुलावा आया है, इन्फेक्शन ने बुलाया है, तो ड्राई वजाइना जो है इन्फेक्शन होने का खतरा हो जाएगा। आपको फंगल इन्फेक्शन हो सकता है, आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, आपको वायरल इन्फेक्शन। अच्छा मैं आपसे सवाल पूछूं कि ड्राई वजाइना किस किसके अंदर होता है? ड्राई वजाइना किसके अंदर होता है बताओ बेटा।
ड्राई वेजाइना जो है पोस्ट मेनोपोजल फीमेल को होता है, पोस्ट मेनोपॉजल फीमेल को होता है, क्योंकि एस्ट्रोजन कम हो जाएगा, ड्राई वेजाइना हो जाएगा and there is a chances to other infections, right. तो ये बहुत खतरनाक चीज़ है बेटा, तो इसलिए वी वॉश को ना यूज करें, साबुन से धोएं। जैसे पुराने टाइम में जब वी वॉश नहीं होता होगा तो क्या सबको वजाइना का इन्फेक्शन ही हो जाता होगा? है? अरे सोचो थोड़ा, सोचो कि हमारे दादी का समय है, है ना, उस समय कोई वजाइना मतलब कि कोई वी वॉश नहीं है, है ना, टीवी पर देखा ही नहीं है। हम पूछे दादी टीवी देखते थे? अरे नहीं, टीवी कहाँ था, नानी का समय, आज से सौ साल पहले वी वॉश नहीं था, तो क्या उनसे कोई वंशज उत्पत्ति नहीं हुई? अरे वो तो दस दस पंद्रह कर देते थे भाई साहब, हाँ दस दस पंद्रह कर देते थे, हम्म दस दस पंद्रह कर देते थे, है ना, उनसे दस दस पंद्रह हो जाता था। आज के टाइम में तो हो ही नहीं रहा, है ना, इसलिए तो इनफर्टिलिटी क्लिनिक इतने सारे फैल गए हैं कि जहां दिल्ली मुंबई और बड़े शहर में जाओगे ऐसा पत्थर उठा के फेंकोगे सीधा इनफर्टिलिटी वाले डॉक्टर को ले, कौन मारा भैया, अरे हम चेक कर रहे थे कि कौन से डॉक्टर हो, ठीक है। तो इतना ज्यादा इनफर्टिलिटी वाले क्लिनिक है, वी वॉश हो सकता है एक बड़ा कारण, बट वी वॉश एक बड़ी कंपनी है, सुन लेगी कि Dr S K Singh ने ऐसे बोला तो हो सकता है कि मेरे को नोटिस आ जाएगा, बट क्या करेंगे, नोटिस ही मेरा ओपिनियन है, संविधान हमको हक देती है किसी के बारे में बोलने का, जो गलत है वो गलत है, इसमें क्या दिक्कत है, नोटिस भेजो चाहे कुछ भेजो, हम डरने वाले थोड़े ना है भैया, हमारे पास डिग्री है। तो <clears throat> वही है कि अ, अ, पुराने टाइम में वी वॉश कोई यूज़ नहीं करता था, इसलिए शायद वजाइना के वजाइना में कोई इन्फेक्शन नहीं होता था। बट आज के यूथ हर कोई, मतलब इसमें से अगर जितने भी लोग होंगे और फीमेल होंगे तो मतलब मुझे लगता है कि 80 से 90% लोग वी वॉश को यूज़ करते होंगे, और आप 4 से 5 सालों में वजाइनल के इन्फेक्शन के शिकार हो जाएंगे। फिर वही आप हॉस्पिटल में आएंगे, डॉक्टर दवाई लिखेगा और डॉक्टर बोलेगा वी वॉश मत यूज़ करो, तब जाके आप नहीं यूज़ करोगे, ठीक है। तो खैर चलिए, तो मेरा कर्तव्य था वजाइना बताना, <laughs> वजाइना नहीं बताना। तो vagina is also called birth canal, है ना, बर्थ कैनाल इसे कहते हैं, चाइल्ड बर्थ यहीं से होता है, ठीक है। तो यही वाला चीज़ है। तो the the pH of the pH of pH of vagina is acidic. Uh, pH of vagina is acidic uh, due to the bacteria present in it, and they are called also called birth canal. इसको हम बर्थ कैनाल कहते हैं, they are called also called birth canal, uh, they are called birth canal. <clears throat> अच्छा देखो, हमारे भारत में जो है uh, लोग अपने से डॉक्टर बनने की कोशिश करते हैं, मतलब रहता है, जैसे कल मेरा नाइट ड्यूटी था और मैं गया था, तो एक लेडी आई थी newly married, most probably one month, and बहुत भयंकर पेट में दर्द, ठीक है, बहुत भयंकर, एकदम तड़पड़ा रही थी। एंड uh, मुझे वही केस मिला था। तो हमने कहा नीचे नहीं, ऊपर लेटो, ऊपर लेटो। तो कोई कोई नाटक भी करता है, तो ऐसे जोर जोर से बोलने से ना, मतलब जो बढ़िया पेशेंट हो गए, वाकई दर्द है तो मतलब करेगा, रजिस्ट रहेगा। तो बेचारी नहीं करना ना, उठाओ लेटाओ चलती, क्या हो गया बताओ फटाफट। तो पहले तो पेन किलर दिलवाया है ना, थोड़ा सा मामला शांत हुआ। तो जब हिस्ट्री लिया तो उसने अनवांटेड 72 पिल्स ले लिया था, अनवांटेड 72 पिल्स। मैंने कहा अच्छा, मैंने कहा किसने बताया आपको अनवांटेड 72 पिल्स? हाँ टीवी में देखे थे। मैं टीवी में देख के डॉक्टर बन जाओ ना, हम ही लेट जाते हैं, तुम यहाँ खड़े हो जाओ टीवी में देख लो, मतलब देख रहे हो, मतलब कभी भी सेक्स सेक्सुअल एक्टिविटी हो तो अनवांटेड 72 ले लोगे, ओवम है नहीं है पता नहीं है, स्पर्म जा रहा है नहीं जा रहा है नहीं पता है। Every coitus is not lead to pregnancy, ये हमारे बुक में लिखा हुआ है। और ये होता है मतलब प्रेगनेंसी तभी होगा ना जब एग प्रेजेंट होगा, स्पर्म जाएगा, वो भी जरूरी नहीं है कि सारे स्पर्म पहुंच ही जाएंगे, आप पहुंच भी जाएंगे तो हो ही जाएगा, ऐसा नहीं होता भाई साहब। खैर क्या कर सकते हैं। So because the childbirth take place and during the copulation all the sperm is discharged, all the sperm discharged inside the vagina, inside the vagina, ठीक है। This is external features, है ना। Uh, this is external feature. अगर external uh, uh, अगर uh, uh, चीज़ों को देखें तो this is a mons pubis actually, this is a mons pubis, थोड़ा अलग हो जाते हैं, नहीं तो पता चलेगा हम वजाइना के अंदर ही घुसे हुए हैं। तो this is a mons pubis, right, triangular structure होता है। This is a pubic hair are present, look, and this this one is a outer outer layer which is called labia majora. अंदर आप देखेंगे तो लेबिया माइनोरा होगा और लेबिया मेजोरा लेबिया माइनोरा ऊपर मिलके आपको ये बनाएंगे, क्लाइटोरिस बनाते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा ओपनिंग देख रहे हैं, they are called urethral orifice, जिससे यूरिन आता है, and this is the vaginal opening जहाँ से वजाइना आता है। तो मोन्स प्यूबिस जो होता है, mons pubis is a triangular structure, this is a triangular area present on the lower abdomen which is a deposition of adipose tissue, adipose tissue. Mons pubis में प्यूबिक हेयर प्रेजेंट होता है, स्किन में एडिपोज टिश्यू और हेयर प्यूबिक हेयर में प्रेजेंट होते हैं। तो लेबिया मेजोरा सबसे बाहर वाला लेयर होता है, this is a paired fold, urethral orifice होता है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो अगर वजाइना के अंदर तो घुस नहीं सकते ज्यादा, है ना, तो बाहर, अरे क्या हो गया, बाहर से बाहर से एक स्किन से कवरिंग होता है, स्किन से कवरिंग होता है, and this covering is called hymen. तो हाइमन बेसिकली क्या होता है, कि एक थिन कवरिंग होता है, तो जो जो गर्ल काफ़ी स्पोर्ट एक्टिविटी में काम करती है, दौड़ती है, खेलती है, तो उसका कभी टूट जाता है। बचपन में बारह साल पंद्रह साल में टूट गया, पता नहीं चला, ब्लीडिंग हुई, ब्लीडिंग हुई तो द गर्ल इंटरप्रेट की yes it is a menstrual flow, और यस इट्स ऑब्वियस, अगर कहीं वजाइना से ब्लीडिंग होता है तो ऑब्वियस है कि ऑब्वियस है कि वो uh, मतलब कि uh, उसे मेंस्ट्रुअल साइकिल कह दिया जाता है, but might be this blockage of blockage of hymen. So hymen can be easily torn, मतलब आराम से टूट सकता है हॉर्स राइडिंग में, हॉर्स राइडिंग में, साइकिलिंग में, रनिंग में, कोई भी स्पोर्ट एक्टिविटी में, या या ऊपर से गिर गई धड़ाम से, वजाइना पर चोट लग गया, टूट गया। तो ये जरूरी नहीं है कि प्रेजेंस हो हाइमेन या एब्सेंस हो तो वर्जिनिटी है। तो वर्जिनिटी यू कैनट जज ओनली द प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ हाइमेन, ठीक है, ओनली द प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ हाइमेन, वर्जिनिटी को आप जज नहीं कर सकते हो ओनली द प्रेजेंस और absence of hymen, because it can be broken down by this activity. और बट ऐसा समझा जाता है कि during the first coitus the the hymen can be broken down and that lead to the that's lead to the bleeding, ये होता है, but it's not a, a true reliable indications of virginity of female because the hymen can also broken down by this process. आज के टाइम में जो है इसके बारे में लोग अवेयर ज़्यादा हैं, and the people which aware and they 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 are indulge with hymenoplasty. Hymenoplasty मेरे एक सीनियर हैं वो करते हैं। <laughs> The, this artificial hymen uh, is graft inside uh, the vagina and the first coitus take place and there is bleeding and the the male uh, sound wow yeah you are virgin, but it's only the psychological things because uh, इसका कोई वो नहीं है, ठीक है। क्लाइटोरिस में अगर बात करें तो ऊपर जो है ऊपर लेबिया मेजोरा लेबिया माइनोरा का ओपनिंग है, that is called clitoris. A finger like projection होता है and the they, they will be erect, they will be erect, uh, they will be erect, uh, they will be erect uh, like penis during the uh, copulation. <coughs> Question हम आठ बजे करेंगे आज। And now we are talking about the mammary gland. <coughs> Mammary gland, थोड़ा पानी पी लेते हैं, ठंडा पानी है, गर्म नहीं कर पाए।
चलिए <clears throat> तो मेमोरी ग्लैंड के बारे में बात करें तो mammary gland is pair structure. First of all this is a pair structure and each glandular tissue contain the 15 से 20 मेमोरी लोब, 15 से 20 मेमोरी लोब, ये सारे कंबाइन होकर एल्वियोलाई बनाएंगे और एल्वियोलाई से मिल्क प्रोड्यूस होगा। सारे के सारे जो हमारे मेमोरी डक्ट्स हैं वो ज्वाइन होके मेमोरी एम्पुला बनाते हैं to form a mammary ampulla. So development of breast, breast के डेवलपमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट सहायक चीज़ें क्या होती हैं? The family history. Family history is very important. Family history पे डिपेंड करता है ब्रेस्ट का ग्रोथ, राइट? ब्रेस्ट का ग्रोथ इस पे डिपेंड होता है। तो family history is first important. Diet is important. अगर आप डाइट में बहुत ज़्यादा फैट लेते हैं तो मेमोरी ग्लैंड का ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। Fat hormone is also very important. The estrogen is play very important for the development of breast, development of breast, right? तो ड्यूरिंग प्यूबर्टी इसमें एस्ट्रोजन हार्मोन टेक पार्ट करता है, ठीक है। और ड्यूरिंग प्रेगनेंसी प्रोलैक्टिन सबसे ज़्यादा इसमें काम करता है और after the child birth milk emerges by the oxytocin. तो इन्फेंटाइल फीमेल में शुरुआती दौर में ये ब्रेस्ट बड इसे बोलते हैं, ब्रेस्ट बड आता है, that are called breast bud, breast bud, and this is a sign of uh, this is a sign of starting of puberty. Uh, this is uh, approx 11 to 13 years. Now the young female, most probably the 15, 16, 17, 18, 19. So the estrogen stimulate this duct and the size of breast is quite large, and this is the adult, uh, might be the 70, 80, 90, 20. The progesterone stimulation the formation of secretory uh, alveoli, secretory alveoli, ठीक है। Breast cancer is quite common in female. Uh, this one is a most leading, बहुत तगड़ा मोस्ट लीडिंग कैंसर है फीमेल के अंदर। तो उसको रोकने का एक ही इलाज है, द ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन। आपको ब्रेस्ट को अपने आप एग्जामिन करना चाहिए क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। कुछ भी गांठ दिखाई दे या कुछ भी प्रॉब्लम दिखाई दे तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। और ये करीब ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन से करीब से करीब 50 से 60% ब्रेस्ट कैंसर को रोका जा सकता है, ये जो बहुत एक सिग्निफिकेंट नंबर है, राइट। रिस्क फैक्टर क्या है? अगर फैमिली में फैमिली में फैमिली में आ, जो है फैमिली में आ, अगर फैमिली में किसी को ब्रेस्ट कैंसर है तो उसको खतरा रहता है। अगर मदर को है या दादी को है, नानी को है तो काफ़ी खतरा रहता है। तो इसलिए बीस साल के बाद है ना हमें अल्ट्रासाउंड ऑफ ब्रेस्ट ज़रूर कराना चाहिए हर एक तीन तीन महीने में। अगर बल्कि ब्रेस्ट है तो तब भी ज़्यादा खतरा है, और अगर आप ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स ले रहे हैं तब भी आपका खतरा बढ़ जा सकता है। सिम्टम में क्या होगा, कुछ स्किन चेंजेस नज़र आएंगे, रेडनेस और रेडनेस नज़र आ सकते हैं, ला, लाल हो सकता है। ब्रेस्ट के अंदर डिम्पलिंग होता है, डिम्पलिंग मतलब थोड़ा गड्ढा बन सकता है। इन्वर्टेड निपल, जैसे निपल हमेशा इन्वर्टेड होते हैं, आगे की तरफ निकले होते हैं, अगर अंदर की तरफ धंस जाए तो एक कारण बन बन सकता है ब्रेस्ट कैंसर का। लम्प्स अगर आ जाए, डिस्चार्ज हो निपल से, तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है ब्रेस्ट का, ठीक है, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है ब्रेस्ट कैंसर का। तो ब्रेस्ट कैंसर में क्या क्या चीज़ें नज़र आ सकती हैं? There is a skin changes, skin में कुछ चेंजेस हो जाए, हम लोग क्या इंटरप्रेट कर सकते हैं, हो सकता है कपड़ा के वजह से हो सकता है, बहुत टाइट कपड़ा पहन लिए थे ना इसलिए, बट वो कहीं ना कहीं बहुत बड़े प्रॉब्लम में तब्दील हो सकता है। निप्पल से कुछ डिस्चार्ज हो रहा है तो तभी ये बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। डिम्पलिंग हो, कुछ अंदर से गड्ढा हो, देख पा रहे हैं, अंदर से कुछ धंसा हुआ हो, तभी ये खतरा हो सकता है, निप्पल में हो सकता है। चेंजेस, कुछ कलर में कुछ बदलाव हो तब भी एक हो सकता है। स्वेलिंग कहीं हो तब भी हो सकता है, है ना। चेंजेस इन ब्रेस्ट हो तब भी हो सकता है, तो एक खतरा है। Now we are talking about the menstruation cycle. This is a quite important for all of you. तो मेंस्ट्रुएशन साइकिल को समझना बहुत ही आसान है, देखिए समझिए जरा। तो पूरे मेंस्ट्रुएशन साइकिल को हम तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं, ठीक है। पहला हिस्सा होता है हमारा ब्लीडिंग फेज। ब्लीडिंग फेज तो ब्लीडिंग फेज बेसिकली कब से कब तक रहता है, एक से पाँच दिन तक रह सकता है, किसी किसी में चार दिन हो सकता है, छः दिन हो सकता है, दो दिन भी हो सकता है, टोटली वैरी करता है क्योंकि ये हार्मोनल है। ब्लीडिंग फेज के बाद हमारा आता है प्रोलिफरेटिव फेज। प्रोलिफरेटिव फेज होता है। प्रोलिफरेटिव फेज को हम फॉलिकुलर फेज भी कहते हैं, they are called follicular phase, इसको हम फॉलिकुलर फेज भी कहते हैं। फिर उसके बाद हमारा आता है सेक्रेटरी फेज, सेक्रेटरी फेज, और इसे हम ल्यूटियल फेज भी कहते हैं, they are called luteal phase, इसको हम ल्यूटियल फेज भी कहते हैं, ठीक है। तो फॉलिकुलर फेज जो होता है हमारा, ये पाँच से लेके पंद्रह दिन तक रहता है और ये पंद्रह से ये पंद्रह से टोटल अट्ठाईस या तीस दिन तक रहता है। तो ये हमारे फेजेस का डिस्ट्रीब्यूशन है। इसको समझना बहुत ही आसान है, इसे समझिए ज़रा कि मान लीजिए पूरा का पूरा ओवरी है जो हमने देखा है। अच्छा, मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो होता है, तो मेंस्ट्रुएशन साइकिल के अगर फेजेस के बात करें तो इसके दो फेजेस होते हैं। एक तो ओवरी के अंदर होता है जो सबसे बड़ा फेज होता है, and they are called ovarian phase, वो करीब पाँच से लेके तीस दिन तक होता है, पूरा ओवरी के अंदर ही पूरा खेल होता है, ठीक है। दूसरा जो होता है uterine phase, they are called uterine phase. Uterine phase जो होता है वो करीब करीब एक से पाँच दिन तक होता है, तो ये बहुत बहुत ही कम होता है, है ना, बहुत ही कम फेज होता है। तो ओवेरियन फेज को समझ समझते हैं। ओवेरियन फेज में जैसे हमने देखा कि प्राइमरी फॉलिकल्स बनते हैं, फिर बहुत सारे एग नेस्ट होते हैं, प्राइमरी फॉलिकल्स बना, सेकेंडरी फॉलिकल्स बना, फिर उसके बाद ग्राफ टर्सरी फॉलिकल्स बना, फिर ग्राफिन फॉलिकल्स बना, कॉर्पस ल्यूटियम बना, फिर डीजनरेट हो गया। तो ये सारे चीज़ हमारे ओवेरियन फेज में होते हैं, ओवुलेशन इसी में होगा। यूटेराइन फेज में जस्ट कि ब्लीडिंग होता है, इसमें एंडोमेट्रियल ग्रोथ होता है, फिर टूटता है, ब्लीडिंग होता है, तो <clears throat> यही सारा चीज़ है। तो ब्लीडिंग फेज में, ब्लीडिंग फेज में क्या होगा कि एंडोमेट्रियल ग्रोथ होगा, है ना। ब्लीडिंग फेज में क्या होगा, हमारा एंडोमेट्रियल का ग्रोथ होगा, धीरे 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 प्रोलिफरेट होना शुरू हो जाएंगे। और आपको अभी अभी बताया था कि एंडोमेट्रियल को कौन सा ग्रोथ करता है, कौन सा हार्मोन ग्रोथ करता है, बताइए। हाँ जी, <clears throat> एंडोमेट्रियल को कौन सा ग्रोथ करता है? The progesterone. Progesterone is important for the growing this endometrial. अगर प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल कम हो जाए तो ये टूटेगा, तो decrease the progesterone level, decrease the progesterone level और डिक्रीज द एस्ट्रोजन लेवल, ये दोनों का लेवल अगर कम हो गया तो ये एंडोमेट्रियल टूटेगा, एंडो एंडोमेट्रियल ब्रेक होगा, और एंडोमेट्रियल ब्रेक होगा तो ब्लीडिंग होना शुरू हो जाएगा। और आपने बाकी ये सारे स्टेप तो आपको पता ही है जो हमने ओवरी के अंदर पढ़ा है। तो आइए जल्दी से इसको भी ख़त्म कर लेते हैं कि ओवेरियन फेज में new follicles are form and release out and ovulation is take place. Uterine phase में inner layer of endometrial grow and finally they are shedded out and release the blood. Look, this is a menstruation cycle. एक से पाँच दिन तक ब्लीडिंग होता है, फिर उसके बाद सारा चीज़ हो रहा है, ठीक है। एक नए वाले एनसीईआरटी में there is a term which is called menstruation hygiene. तो मेंस्ट्रुएशन हाइजीन में क्या है कि मेंस्ट्रुएशन के दिनों में hygiene is very important. Napkin या sanitary pads should be use, उसको कहीं पे थ्रो नहीं करना चाहिए, प्रॉपर उसको अच्छे से करना चाहिए। उस दिनों में वजाइना को अच्छे से नीट एंड क्लीन करना चाहिए, because in those day there is chance of infection are quite high, क्योंकि वजाइना is quite I mean उसमें मतलब इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा उसमें देखे जाते हैं। तो maintenance of hygiene and sanitations during the during this menstruation, take bath and clean yourself regularly, use sanitary pad or napkins, clean homemade pads uh, or change pad every after 4 to 5 hours as per requirement. So it depend on the bleeding, how much bleeding are there. ये ब्लीडिंग पे डिपेंड करता है कि उसको किस समय पे पैड को चेंज करना है यानी। और बहुत सारे फीमेल या गर्ल मतलब पैसे को बचाने के लिए पैड को लगाए रखते हैं, तो this is a bad things. Okay, <clears throat> तो ये सारा मैंने बनाया है। This is the bleeding phase और प्रोलिफरेटिव फेज आप देख पा रहे हैं, ये सब हमने अभी समझा है, तो इसको हमें पढ़ने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो bleeding phase is basically last for last for three to five days of total menstruation cycle, and due to the low level of estrogen and progesterone, the thickening of endometrial is not maintained and they are shedded to release the blood. तो <clears throat> जो menstrual flow होगा due to the breakdown of uh, endometrial lining of the uterus, the blood vessels form a liquid and they come from the vagina, वो vagina से आ सकता है, ठीक है। अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता है तो corpus luteum stop producing the progesterone. अगर फर्टिलाइजेशन ही नहीं हुआ तो प्रोजेस्ट्रॉन बन के क्या होगा, तो इससे प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल कम हो जाता है, रप्चर होगा एंडोमेट्रियल और इससे ब्लड आ जाता है। मेंस्ट्रुअल मेंस्ट्रुएशन कब कब नहीं होगा, प्रेगनेंसी के दौरान नहीं होगा, पुअर हेल्थ और स्ट्रेस के कारण भी मेंस्ट्रुएशन साइकिल नहीं होगा। फॉलिकुलर फेज आप जानते ही हैं कि ओवरी के अंदर नए नए फॉलिकल्स बनेंगे with the help of F S H. छोटे छोटे फॉलिकल्स जब ग्रो करते हैं तो एस्ट्रोजन प्रोड्यूस होगा और एस्ट्रोजन जाके ओवरी से स्टिमुलेट करेगा, मतलब कि पिट्यूटरी ग्लैंड को स्टिमुलेट करेगा, वहाँ से एलएच आएगा और एलएच रप्चर करेगा हमारे ग्राफिन फॉलिकल्स को, और ग्राफिन फॉलिकल रप्चर होगा तो ओवुलेशन हो जाएगा, तो ओवुलेशन होगा। तो the level of estrogen is increases, they stimulate the growth of, they stimulate the pituitary gland, LH release होगा, रप्चर होगा ग्राफिन, ओवुलेशन हो जाएगा। सिर्फ एक ही ओवम रिलीज होता है एक ओवुलेशन के दौरान, ठीक है, दो तीन ओवुलेशन नहीं होते हैं, ठीक है। सिक्रेटरी फेज मैंने बता ही दिया है। तो अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, corpus luteum regress, corpus albicans inside the ovary के अंदर वो मर जाता है। ओके, नाउ द oogenesis. सबको यहाँ तक समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत परेशानी? यस। समीर कुमार ऑफिशियल, इमरान आलम, राजकुमारी, कबीर सिंह, किरण दुबे, गौरव, बताओ बेटा कोई भी दिक्कत परेशानी यहाँ तक है? प्लीज बताइए। ऐसा नहीं है कि ये एक तरफा क्लास है, एक तरफा मोहब्बत हो सकता है, क्लास नहीं वे, ठीक है। चलिए तो ओजेनेसिस, ओजेनेसिस के बारे में बात करते हैं। और लाइक वाइक करते हो बेटा, लाइक वाइक किया करो, थोड़ा मनोबल बढ़ाओ। इस Biology Capsulecourse को पूरा इंडिया में फैलाना है, कौन फैलाएगा, तुम नहीं तो कौन? तो इसको मैं नहीं तो कौन बे, हाँ तो तुम फैलाओ, तुम्हारे लिए है वो। तो व्हाट्सएप के स्टेटस पे लगाओ, अपने दोस्तों को भेजो, उनको बताओ कि देखो भैया क्लास इसे कहते हैं, बाकी तुम जो क्लास करते हो क्लास पे कलंक है। ऊजेनेसिस के बारे में बात करते हैं, ठीक है। The process of formation of mature egg from the ovum, that's mature egg is called oogenesis, oogenesis, right, oogenesis. और uh, <clears throat> ऊजेनेसिस, राइट। और ऊजेनेसिस इसे कहते हैं। The process of oogenesis start in the fetal life, fetal life में शुरू हो जाता है और मैच्योर होके फिर वो रिलीज होता है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से समझाया गया है, सारा फ्लो चार्ट में रखा गया है ताकि टक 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 चीज़ों को समझ सको कि ऊगोनिया होता है जो 46 नंबर होता है, they convert into the primary oocytes and finally they secondary oocytes, और फिर ओवम की प्राप्ति हो जाती है, ओवम बन जाता है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ है, ये वाला स्ट्रक्चर आप जानते ही हो, ठीक है। करीब करीब प्यूबर्टी के टाइम में करीब साठ हज़ार से अस्सी हज़ार प्राइमरी फॉलिकल्स ओवरी के अंदर रहते हैं और इन्हीं से धीरे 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 primary follicle, secondary follicle, tertiary follicles बनते हैं, ठीक है। क्वेश्चन हम आठ बजे आज करेंगे Unacademy के ऊपर, इससे भी सवाल मैं पूछूंगा। ये एग का लेयर है, देखो कितना सुंदर मैंने बनाया है। सबसे बाहर ए बी सी डी में पहले क्या आता है बेटा? ए बी सी आता है, तो सी पहले आएगा। बच्चे कंफ्यूज होते हैं सी होगा कि जेड होगा, तो सबसे पहले कोरोना रेडिएटा होता है, फिर जोना पेलुसिडा, फिर प्री वेटलाइन मेम्ब्रेन और फिर जाके साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस, ठीक है। तो ये वाला स्ट्रक्चर देखो, तो ये सारा देख रहे हो आप, ये सारा देख रहे हो, ये सारा पहले क्या है हमारा corona radiata, this is the cells of corona radiata. जो ये वाला देख रहे हो, ये वाला, this is the zona pellucida, फिर पिंक वाला प्री वेटलाइन स्पेस, साइटोप्लाज्म, फिर न्यूक्लियस। इसको याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा। फिर अब हम फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस को करते हैं। फर्टिलाइजेशन प्रोसेस समझना बहुत ही आसान है, आइए समझते हैं। तो फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या होता है? फर्टिलाइजेशन का सिंपल सा मतलब होता है कि that is a fusion of fusion of male and female gamete. Fusion of male and female gamete is called fertilization, इसको हम फर्टिलाइजेशन कहते हैं, ठीक है। तो फर्टिलाइजेशन के लिए कुछ स्टेप होगा। पहला स्टेप क्या है कि पहले स्पर्म ओवम के पास जाएगा, तो कैसे जाएगा? आंख तो है ही नहीं, तुमने देखा है ना स्पर्म का डायग्राम, उसमें आंख तो नहीं बनाया है। तो पहला स्टेप ये होगा कि the first step is what कि that is approach approach toward toward the toward the egg, egg के तरफ जाएगा ये, है ना, approach toward the egg, egg के तरफ ये जाएगा, ठीक है। दूसरा क्या होगा, दूसरा क्या होगा, दूसरा क्या होगा हमारा कि जैसे ही वहां जाएगा तो दूसरा हमारा प्रोसेस होगा that is called acrosomal reaction, और एक्रोसोमल रिएक्शंस होगा, ठीक है, एक्रोसोमल रिएक्शन होगा, कैपेसिटेशन वगैरह बाद में आ, करते हैं। तो होता क्या है कि जैसे मान लीजिए ये फीमेल का स्ट्रक्चर है और यहाँ पे एग है, तो एग के ऊपर एक केमिकल होता है, बताओ कौन सा, that is fertilizin, fertilizin. और जब स्पर्म यहाँ वजाइना के अंदर डिपॉजिट होगा, स्पर्म यहाँ वजाइना के अंदर डिपॉजिट होगा, तो स्पर्म के सरफेस के ऊपर कौन सा होगा? स्पर्म के सरफेस के ऊपर एंटी, एंटी फर्टिलाइजिन होगा। ये एंटी फर्टिलाइजेशन और फर्टिलाइजिन स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं, they are species specific, ये स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं और ये दोनों को आपस में मतलब कि बुलाएगा, या स्पर्म वहाँ पे जाएगा, यहाँ पे जाएगा स्पर्म और यहाँ पे जाके ये फ्यूज करना शुरू कर देगा। So this is approach toward the egg, क्योंकि ये एक दूसरे से स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं, ठीक है। और स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं कि अगर दूसरे किसी स्पीसीज का स्पर्म अगर यहाँ पे डालेंगे तो फिर भी काम बन नहीं पाएगा, ठीक है। एक्रोसोमल रिएक्शन का मतलब ये होता है कि जैसे अंडा है और स्पर्म आया तो स्पर्म के हेड के ऊपर बहुत सारे हाइड्रो, हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं, हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं और ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम एग के लेयर को तोड़ना शुरू कर देंगे, एग के लेयर को तोड़ना शुरू करेंगे और बुरी तरह से तोड़ देंगे, जिससे स्पर्म बहुत ही आसानी से अंदर घुस जाएगा। स्पर्म का सिर्फ हेड पार्ट ही अंदर घुसता है, बाकी रेस्ट अप घुस नहीं पाता है। और जैसे ही एक स्पर्म घुसेगा तो एग का जो प्री वेटेलाइन स्पेस था वो बहुत ज़्यादा मोटा होने लगेगा, बहुत ज़्यादा मोटा होने लगेगा, and they form a pre vitelline space, they form a pre vitelline space, ये प्री वेटेलाइन स्पेस बना लेगा, प्री वेटेलाइन मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन बना लेगा, not a space, this is a membrane, जिसे दूसरा स्पर्म इसे तोड़ ही नहीं पाएगा। तो this is what the process of fertilization. तो the process of fertilization is given by the Leeuwenhoek and the ampullary और इस्थमस एम्पुला के जंक्शन पे होता है। और यहाँ पे देखिए लिखा है कि during copulation coitus, copulation the release of vagina और, uh, highly motile sperm swim rapidly to reach the ampullary junction. तो यहाँ पे स्टेप देखिए क्या है, पहले स्पर्म आया, फिर एग को तोड़ा, फिर तोड़ते तोड़ते अंदर गया, अंदर आया स्पर्म और ओवम से कंबाइंड हो गया, ठीक है। तो ओवम के सरफेस के ऊपर फर्टिलाइजेशन और स्पर्म के सरफेस के ऊपर एंटी फर्टिलाइजेशन, दोनों स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, केमिकल अट्रैक्शन होता है, एक्रोसोमल रिएक्शन होता है, स्पर्म टूटेगा। तो <clears throat> स्पर्म के अंदर क्या होता है, हाइलोराइनाइडेज होता है, कॉर्ना पेंट्रेटिक एंजाइम, जोनालाइसिन, एक्रोसिन होगा, और हाइरोनाइडेज डिजॉल्व हाइरोनिक एसिड और उसे डिजॉल्व करके एग को अंदर तरीके से बुरी तरीके से तोड़ देगा। So fertilization can occur when the sperm and ovum transported at the same time. This is reason why all the copulation or coitus not lead to pregnancy. आपको अनवांटेड 72 नहीं खाना होता है, क्योंकि ऐसे थोड़ा ना कि प-, प्रेगनेंसी हो जाएगा, ओवम है नहीं है कौन डिटर-, डिटरमाइन करेगा।
Now the cortical reactions, cortical reactions का मतलब होता है कि बेसिकली ये चेक करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्पर्म अंदर ना घुस जाए। तो कॉर्टिकल रिएक्शन में आपको ये चीज़ ध्यान देना है कि that's the, the growth of previtelline space, जो कि 900 थिक एंगस्ट्रम लेयर हो जाता है कि दूसरा स्पर्म उसे तोड़ ही नहीं पाता है। So the cortical granules present beneath the egg plasma, they release substance which is called ooplasm, which is vitelline membrane. और ooplasm stimulate करेगा vitelline membrane को and they elevate to form a 900 thick layer, जिससे दूसरा स्पर्म इसे तोड़ ही नहीं पाता है, तोड़ ही नहीं पाता। तो they are important to check the entry of, they are important to check the entry of, check the entry of other sperm. ठीक है, क्लियर है बेटा यहाँ तक? कुछ भी नहीं है। क्लीवेज बेसिकली अब जाइगोट जो बना है उसका टुकड़ा होगा, टूटेगा, तो दैट्स कॉल्ड क्लीवेज। हमारे इंसानों में जो जाइगोट टूटता है, जो जाइगोट बना हुआ है ना, जो जाइगोट बना हुआ है, दो इक्वल हाफ में डिवाइड होते हैं। इसलिए हमारे इंसानों में जो होता है, आ, आ, इंसानों में जो होता है क्लीवेज जो होता है वो होलोब्लास्टिक, होलोब्लास्टिक इक्वल होता है, होलोब्लास्टिक इक्वल होता है। इंसानों में क्लीवेज कैसा होता है बेटा? होलोब्लास्टिक इक्वल होता है। During the cleavage growth phase absent होता है, इसमें ग्रोथ फेज नहीं देखा जाता है, ग्रोथ फेज एब्सेंट होता है, मतलब आपको बाहर से कुछ चीज दिखाई नहीं देगा। कब तक? अप टू ब्लास्टुला तक, अब तक, अप टू ब्लास्टुला तक। तो इसमें सेल के नंबर बढ़ेंगे, दो सेल, फिर इससे आपको चार सेल नजर आएगा, चार सेल से सोलह सेल नजर आएगा, चार सेल से सोलह सेल नजर आएगा, ठीक है, चार सेल से सोलह सेल नजर आएगा, सोलह से बत्तीस सेल्स नजर आ सकते हैं, सोलह से बत्तीस सेल्स नजर आ सकते हैं। तो इसमें आपको जो है ग्रोथ फेज देखने को नहीं मिल सकता है, ग्रोथ फेज देखने को नहीं मिल सकता है, ठीक है, up to the blastula stage. उसके बाद फिर आगे कुछ भी हो सकता है, उसके बाद ग्रोथ देखा जा सकता है। तो इसे होलोब्लास्टिक इक्वल कहते हैं, they are called holoblastic equal. तो मोरुला में क्या होता है कि आठ से सोलह सेल स्टेज होते हैं, इसको याद रखिएगा, और ब्लास्टोसिस्ट सोलह से बत्तीस, यही जाके हमारे एंडोमेट्रियल से अटैच करता है और इम्प्लांटेशन होता है। तो this is a blastula stage, और जिसमें आपको देख पा रहे हैं यहाँ पे बहुत छोटे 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 एग हैं, they are called inner cell mass और embryo cell, they form a embryo. और बाहर वाला जो लेयर है, बाहर वाला लेयर है, they are trophoblast, they form a placenta. ये एच सी जी सिक्रीट करता है और जिससे ग्रोथ ऑफ प्लेसेंटा हो सके, है ना, जिससे ग्रोथ ऑफ प्लेसेंटा हो सके। इसके अलावा कुछ एच सी जी यूरिन में पास आउट हो जाता है, जिससे हम अर्ली डिटेक्शन कर सकते हैं, अर्ली पता लगा सकते हैं कि वो प्रेग्नेंट है या नहीं है, through the UPT, urine pregnancy test और किट, ठीक है, उससे हम पता लगा सकते हैं। क्वेश्चन हम आठ बजे करेंगे। तो इम्प्लांटेशन जो होता है हमारा, जो यूट्रस है, जो ब्लास्टुला है वो जाके यूटेराइन वॉल में चिपक गया। अब चिपक क्यों गया? क्योंकि यूट्रस बहुत चिपचिपा हो चुका है। चिपचिपा क्यों हो चुका है? चिपचिपा क्यों हो चुका है भाई साहब? क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रीट कर रहा है। कौन प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रीट कर रहा है? कॉर्पस ल्यूटियम कर रहा है। सब एक दूसरे से लिंक्ड है, सब एक दूसरे से लिंक्ड है, ठीक है, सब एक दूसरे से लिंक्ड है भाई साहब। हम्म, हाँ Avinash ji, doctor Kabir ji. Outer layer of blastocyst is called trophoblast that attract to endometrium and implantation that lead to the pregnancy. At the point of implantation placenta बनता है। थोड़ा सा स्मॉल यूरिन पास हो जाता है और जिससे हम आप प्रेगनेंसी को जल्दी से जज कर पाते हैं कि प्रेगनेंसी है या नहीं है। And this is a beautifully diagram to show the, uh, placenta. तो आप देख पा रहे हैं ये प्लेसेंटा है जो बेबी को कनेक्ट कर रहा है, उसको न्यूट्रिशन दे रहा है, उसको ऑक्सीजन दे रहा है, उसको हर चीज़ दे रहा है। जो मदर खाना खाएगी वो सीधा के सीधा बेबी में डिलीवर होगा और बेबी का ग्रोथ होगा। इसलिए प्रेगनेंसी के समय हमें ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे न्यूट्रिशन को लेना चाहिए जिससे बेबी का ग्रोथ बहुत अच्छे से हो सके। तो placenta is the chorionic villi, ठीक है, and placenta is attached with the fetus through the umbilical cord and they transported the food, oxygen. अगर बेबी को कुछ एक्सक्रीट आउट करना है तो इसी बेबी से कुछ भी चीज़ चला जाएगा प्लेसेंटा में, फिर मदर के ब्लड में जाएगा और उससे एक्सक्रीट आउट भी हो सकता है। तो पहला फंक्शन क्या है? Nutrition. The first function is nutrition. Baby को न्यूट्रिशन मिलेगा तो nutrition is the first function. All the nutrient like glucose, fatty acid, amino acid जो बच्चों को चाहिए जिससे ग्रोथ हो सके, अच्छे से विकास हो सके, वो बेसिकली प्लेसेंटा ही देगा, प्लेसेंटा ही देगा। तानिया जी कह रही है कि सर कितना बजे तक क्लास होगा? जब तक ये चैप्टर खत्म ना हो जाए, क्योंकि पार्ट थ्री कभी नहीं होगा। कल हम रिप्रोडक्टिव हेल्थ शुरू करेंगे। आपसे ज़्यादा मैं थक रहा हूँ खड़े होके, <clears throat> तबीयत खराब है, गले से कुछ चीज़ नीचे नहीं जा रही है, है ना। आपसे ज़्यादा मैं थक रहा हूँ, तब भी मैं पढ़ा रहा हूँ, तो आपको पढ़ना चाहिए। They pass to the fetus through the umbilical cord by the diffusion process. As the diffusion process को याद रखिएगा, डिफ्यूजन से ही सारा चीज़ होता है, क्योंकि मदर के बॉडी में हायर कंसंट्रेशन होता है, बच्चे के बॉडी में कम कंसंट्रेशन होता है, हायर से लोअर में डिफ्यूजन के थ्रू सारा चीज़ होता है। रेस्पिरेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मदर जो भी सांस लेती है ऑक्सीजन, क्योंकि बच्चे का तो अभी लंग्स मैच्योर नहीं है, तो रेस्पिरेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्सक्रीशन, एक्सक्रीशन अगर मान लो कि कुछ बॉडी से एक्सक्रीट करना है तो मैटरनल ब्लड के द्वारा, मैटरनल किडनी के द्वारा वो एक्सक्रीट आउट हो जाता है, एक्सक्रीशन में भी मदद करता है। Endocrine function is very important, endocrine function बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्या क्या हार्मोन सिक्रीट करता है? That is called estrogen, progesterone, cortisol, prolactin, thyroxine, ये सारा इंक्रीज हो जाता है जिससे फीटल ग्रोथ को देखा जाता है। ठीक है, तो आउटर लेयर एक्टोडर्म से बना होता है, इनर लेयर एंडोडर्म से बना होता है एम्ब्रियो का, मीजोडर्म बाद में आ जाता है। रिलैक्सिन ओवरी प्रोड्यूस करता है, ये ध्यान रखिएगा, प्रेगनेंसी के समय में रिलैक्सिन ओवरी प्रोड्यूस करता है जिससे प्यूबिक सिम्फिसिस रिलैक्स हो जाता है, चाइल्ड बर्थ बड़े ही आसानी से हो जाता है। ठीक है, चाइल्ड बर्थ बड़े ही आसानी से हो जाता है। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि कब कब क्या क्या बन रहा है, कब कब क्या क्या बन रहा है। तो फर्स्ट मंथ जैसे ही खत्म हुआ तो हार्ट बीट को आप सुन सकते हो यूएसजी के द्वारा। सेकेंड होगा तो उसके लिम्स और डिजिट आ जाएंगे, मतलब उंगलियां और हाथ आ जाएंगे। थर्ड मंथ में आपके ऑर्गन्स सारे डेवलप हो जाएंगे, किडनी वडनी सारा डेवलप हो जाएगा, टेस्टिस ओवरी सारे डेवलप हो जाएगा। चार से पांचवें मंथ बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे सवाल पूछा जाता है। इसमें बच्चे पहला मूवमेंट करता है, द फर्स्ट मूवमेंट, क्योंकि मूवमेंट जो होता है एक वाइबल, वाइबल साइन है, बहुत इंपॉर्टेंट साइन है, ताकि हम अंदर पता लगा सके कि बच्चा जिंदा है या नहीं है। सिक्स मंथ पे formation of fine hair, eyelid separate हो जाता है, आईलैशेस का फॉर्मेशन होगा और नाइन मंथ पे चाइल्ड बर्थ हो जाएगा। चाइल्ड बर्थ कैसे होता है? That is called fetal ejection reflex. अब बच्चा है अंदर बड़ा हो चुका है, तो बच्चा और प्लेसेंटा दोनों दोस्त होते हैं। तो fully develop fetus and placenta send a signal to the maternal pituitary gland और ये कहते हैं कि हमें बस बाहर निकालिए। तो मैटरनल पिट्यूटरी ग्लैंड जो होता है वो ऑक्सीटोसिन प्रोड्यूस करेगा एंड दिस ऑक्सीटोसिन जैसे ही ब्लड में आएगा तो मायोमेट्रियम के सबसे ऊपर वाले लेयर पे ऑक्सीटोसिन के रिसेप्टर्स होते हैं, जैसे मैंने अभी आप बताया था आपको मायोमेट्रियम जब पढ़ा रहा था तो, तो उस पर आके एक्ट करेगा और उसको कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू करेगा। रेगुलर कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन होगा, जैसे रेगुलर और कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होगा तो जो मेम्ब्रेन है वो टूटेगा और वाटर फ्लो होना शुरू होगा क्योंकि उसके अंदर एमनियोटिक फ्लूइड है। फिर इसके लिए यूट्रस डायलेट मतलब सर्विक्स डायलेट होना चाहिए और फिर धीरे धीरे बेबी डिलीवर होने लगेगा। बताता हूँ डिलीवर कैसे होगा। तो fully develop fetus and send a signal to the maternal pituitary gland, oxytocin release होगा and they causes the strong regular contractile contraction and relaxation. Parturition का मतलब है कि चाइल्ड बर्थ होना, चाइल्ड बर्थ होना दैट इज कॉल्ड पार्चुरेशन। तो दिस इज का स्टेज ऑफ डायलेशन, करीब छः से बारह घंटे लगते हैं इसमें। Contraction of labour pain and cervical dilated करीब दस से बारह सेंटीमीटर यहाँ पे डायलेशन देखा जाता है। फिर एक्सपल्शन तो जल्दी हो जाता है। तो बच्चा सबसे पहले धीरे धीरे इसका सर सर निकलेगा, हेड पार्ट निकलेगा, फिर धीरे धीरे ऐसे निकल रहा है, फिर ऐसे सर होगा, फिर ऐसे जैसे ही आएगा तो उसे पकड़ के खींच लेंगे आराम से, ऐसे तेज़ से खींचेंगे। तो ये सारे स्टेप होते हैं, द फ्लेक्शन, रोटेशन, ये सारे स्टेप होते हैं। जब मैं स्लाइड भेजूंगा तो देख लीजिएगा। लैक्टेशन मतलब जैसे ही बर्थ हुआ, the oxytocin are there, they are important to release the milk from the breast, और the breast start producing the milk which is called colostrum. इसको हम कोलेस्ट्रॉम कहते हैं। तो colostrum contain what? They contain the several antibiotic like IgE, minerals, vitamins, but lack of iron. Iron नहीं होता है, आयरन नहीं होता है, and that's all. हमने इस चैप्टर को बहुत ही अच्छे तरीके से ख़त्म कर लिया है, ठीक है। कैसा लगा बेटा, कैसा लगा, है ना? थोड़ा मैसेज लेते हैं। उत्कर्ष, आरिफ, राजकुमारी, प्रियंका, मेरा एक रिक्वेस्ट है कि इसको आप सब लोग अपने व्हाट्सएप के व्हाट्सएप पे आ, मतलब कि व्हाट्सएप वाले ग्रुप पे डाल दीजिएगा, है ना, व्हाट्सएप वाले ग्रुप पे डाल दीजिएगा। Human Reproduction, तो व्हाट्सएप वाले व्हाट्सएप के लिंक पे डाल दीजिएगा। कल हम लोग शुरू करेंगे रिप्रोडक्टिव हेल्थ। इसको भी आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, लिखने की ज़रूरत जेनेटिक्स से पड़ेगी, ठीक है। तो जब पड़ेगी ज़रूरत तो मैं बता दूंगा। Hello Aditya, Sudhir, Tamanna, blood vessels of doctor S K Singh, Pranali, study with fun time, Mohammad Azhar, Priyanka, Kabir, yes, Utkarsh, Sharan, Arpana Kumari, Tania, great, crazy beast, Sudhir, Tamanna, Pankaj, good, Zeba, Tania, study with fun time, Priyanka, good good, thank you, thank you so much. So आप लोग डाल दीजिएगा, ठीक है। कल मिलेंगे साढ़े ग्यारह बजे।